Welcome to state exam 2020 practice set number one. ये हमारा प्रैक्टिस सेट सोशल साइंस और कंप्यूटर साइंस दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कंप्यूटर साइंस का पार्ट ए में 50 क्वेश्चन पूछा जाता है, जिसमें GK-GS के क्वेश्चन होते हैं। तो सारे स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट होने वाला है। ज़्यादा से ज़्यादा आप वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि और भी लोग स्टेट की तैयारी कर रहे हैं उन सभी को प्रैक्टिस सेट जिसमें एक्सपेक्टेड एमसीक्यू क्वेश्चन करने वाले हैं आप इस वीडियो को देख सकें। और वीडियो का पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं और पहला क्वेश्चन देखते हैं जो कि हमारा हिस्ट्री से लिया गया है। पहला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? और इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए यानी Lord Canning. Lord Canning Lord Canning 28 जनवरी 1856 से 21 मार्च अठारह सौ बासठ के बीच भारत के गवर्नर जनरल रहे थे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, स्वराज स्वराज हा माझा जन्मसिद्ध अधिकार आहे आणि होती मी मिळविणारच। मराठी में यह घोषणा बाल गंगाधर तिलक ने किस स्थान पर की थी? यह घोषणा मराठी में लिखा गया है और ये घोषणा बाल गंगाधर तिलक के द्वारा बताया गया था। स्थान का नाम क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी कोर्ट में। दरअसल स्वराज हा माझा जन्मसिद्ध अधिकार आहे आणि तो मी मिळविणारच का हिंदी रूपांतर है। इसका मतलब है स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। ये कथन बाल गंगाधर तिलक ने कोर्ट में कहा था और राजद्रोह के आरोप में उन्हें सात वर्ष की सजा हुई थी, तभी उन्होंने यह स्टेटमेंट दिया था। और इसके बाद बाल गंगाधर तिलक को छः वर्ष के कारावास के लिए मांडले जेल भेज दिया गया था। अगला क्वेश्चन है तीन, क्वेश्चन नंबर तीन, भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव और जय गोपाल किस षड्यंत्र में शामिल थे? क्वेश्चन को बनाने के लिए आप वीडियो पॉज करके क्वेश्चन बनाएं और फिर इसका आंसर देखें ताकि आपको एक अंदाज़ा लगे आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपने कितने स्कोर किया इस प्रैक्टिस सेट में। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, जो कि लाहौर षड्यंत्र है। लाला लाजपत की जो हत्या था उसका प्रतिशोध लेने के लिए भगत सिंह, राजगुरु, जयपाल और सुखदेव ने पुलिस प्रमुख स्कॉट की हत्या का षड्यंत्र रचा था और इसके कारण जेपी सांडर्स को गोली मार दी थी और उसके कारण मौके पे ही मौत हो गई थी। उसके बाद से ब्रिटिश सरकार ने उन्हें यहाँ पे फांसी चढ़ा दिया था। तो इसका आंसर जो होगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर चार, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किस देश में की थी?
इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी ए यानी भारत। गुरु आनंद गुरु आनंद ओ यहाँ पे लगता है ऑप्शन का मिसमैच हो गया है। इसका दरअसल सही आंसर होगा ऑप्शन बी सिंगापुर। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना सिंगापुर में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गुरुमुखी लिपि किस सिख गुरु के द्वारा शुरू की गई थी? और इस आंसर का, इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन ए होना चाहिए। यहाँ पे ऑप्शन जो था, पिछले ऑप्शन जो था वो यहाँ पे आ गया है और इसका जो आंसर है वो पिछले क्वेश्चन में चला गया है, तो इसलिए यहाँ पे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच का जो है कि गुरु अंगद गुरु नानक सिख धर्म के संस्थापक थे। उन्होंने अपने बाद गुरु अंगद को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया था। गुरु अंगद सिख धर्म के दूसरे गुरु थे। गुरु अंगद ने गुरु नानक की रचनाएं जैसे कि संकलन किया था और उनकी गुरुमुखी लिपि का भी विकास किया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर, बारिंद्र घोष किस समाचार पत्र से जुड़े थे? और इसका आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे देख लेते हैं, बारिंद्र घोष जो थे वो यहाँ पे जुगांतर से जुड़े हुए थे। जुगांतर एक बंगाली क्रांतिकारी अखबार था और इसका जो स्थापना था वो 1906 में बारिंदर कुमार घोष और अविनाश भट्टाचार्य और भूपेंद्र नाथ दत्ता ने किया था। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर सात है, 1946 में तेभागा आंदोलन किस वर्तमान राज्य से संबंधित है? और इसका आंसर होगा ऑप्शन बी यानी पश्चिम बंगाल। तेभागा आंदोलन की शुरुआत काश्तकारों यानी काश्तकार जो बंगाल में 1946 में जोतदारों के विरुद्ध की थी और यह आंदोलन बंगाल में व्याप्त साझा जो खेती व्यवस्था था उसके विरुद्ध स्थापित किया गया था। क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं, इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग का मुख्यालय भारत में किस स्थान पे था, किस राज्य में था? और इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए यानी तमिलनाडु। दरअसल इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग की स्थापना 10 मार्च 1948 को मद्रास में की गई थी और वर्तमान में इसका मुख्यालय तमिलनाडु में चेन्नई के मैरेकायर लंबाई स्ट्रीट में स्थित है। यहाँ पे जगह का नाम याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कांग्रेस ने किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी लाहौर। लाहौर जो अधिवेशन हुआ था उसमें पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था और इसमें 1919 में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज के प्रस्ताव को पारित किया था और इस अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। पूर्ण स्वराज प्रस्ताव जो पारित करने के एक महीने बाद 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता की घोषणा की जारी किया गया था।
हालांकि स्वतंत्रता जो थी वो 1947 में प्राप्त हुई थी, लेकिन घोषणा 1930 में ही कर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 10, ढाका में स्थित अहसान मंजिल पैलेस किस कारण प्रसिद्ध है? Ahsan Manzil palace. Correct answer होगा ऑप्शन ए, मुस्लिम लीग की स्थापना। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में ढाका में आगा खान द्वारा की गई थी और लियाकत अली खान, मोहम्मद अली जिन्ना मुस्लिम लीग के प्रमुख नेता थे। आरंभ में इसका उद्देश्य मुस्लिम मुस्लिमों के अधिकारों की रक्षा करना था, परंतु बाद में मुस्लिम लीग ने मुस्लिम मुस्लिम जो थे उनसे अलग होकर देश पाकिस्तान की मांग किया था। और इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, मुस्लिम लीग की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवीनतम जारी सी एस आर फोर्टी थ्री किस फसल का बीज है? इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है और इसका आंसर होगा ऑप्शन सी यानी चावल। सी एस आर फोर्टी थ्री यह चावल का एक बीज है जो कि बहुत ही लेटेस्ट ये मतलब प्रकार है, जो सबसे लेटेस्ट इसका वेराइटी है चावल का। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन भारत में सिंचाई का एक मुख्य स्रोत है? और इसका आंसर होगा ऑप्शन ए नलकूप। भारत में सिंचाई का मुख्य स्रोत जो ऑप्शन दिया गया है उसमें से नलकूप एक मुख्य स्रोत माना जाता है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन भारत में सिंचाई का एक मुख्य स्रोत है? तो इसका देख लिया हम लोगों ने, आंसर होगा नलकूप। क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं, निम्न में से किसे भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम का जनक माना जाता है? भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रमों का जनक माना जाता है, किसे माना जाता है? एस के डे को। एस के डे को जनक माना जाता है। और अगला क्वेश्चन देखते हैं पंद्रह नंबर, निम्नलिखित में से तीन भारतीय राज्यों में से कहाँ देश में सबसे कम गरीब आबादी है? सबसे कम गरीब आबादी है किस राज्य में है? और ऑप्शन के अनुसार इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी केरल, हिमाचल प्रदेश और पंजाब। ये तीन राज्य हैं जो कि भारत के सबसे कम गरीब माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन दुनिया में खाद्यान्न का सबसे बड़ा उत्पादक है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? भारत का राष्ट्रीय ध्वज के बारे में रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों को आप पढ़ें और उसके बाद आंसर करें। हालांकि इसका आंसर होगा झंडे का रंग जो होता है हरा रंग साहस और बलिदान का प्रतीक है। गलत स्टेटमेंट है यह।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? कौन सा स्टेटमेंट जो है वो उसका मैच सही नहीं कराया गया है? और यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं, इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी पश्चिम बंगाल में लोकसभा सीटें 35 है। हालांकि इसमें कितने सीटें हैं आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ में वीडियो आपको कैसा लग रहा है ये भी कमेंट करें ताकि इसमें और भी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत हो तो हम लोग इसमें इम्प्रूवमेंट करें। निम्नलिखित विकल्पों में से किस प्रदेश में राज्यसभा सीटों की संख्या सबसे अधिक है? इसका आंसर होगा तमिलनाडु, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, राज्यसभा के लिए अधिकतम कितने सदस्यों राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों से चुना जा सकता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन ए 238। 238 सदस्य जो राज्यसभा के लिए मैक्सिमम चुने जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पार्टी का प्रधानमंत्री भारत में नहीं बना है? किस पार्टी का प्रधानमंत्री भारत में नहीं बना है अभी तक? और इसका आंसर होगा, यहाँ पे अगर हम लोग ऑप्शन देखें, जनता दल, जनता पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, तो इसमें तो पहला डी जो है वो तो रॉन्ग स्टेटमेंट है। ऑप्शन बी देखें जनता पार्टी, ये भी एक रॉन्ग स्टेटमेंट है, जनता पार्टी भी बन चुके हैं प्रधानमंत्री। और जनता दल, जनता दल जो कि पहले जनता पार्टी वहाँ से बना हुआ था तो इसमें भी बन चुके हैं, तो इसलिए कम्युनिस्ट पार्टी के प्रधानमंत्री अभी तक भारत में नहीं बने हैं। और इसका सही जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने एक्सपेक्टेड एमसीक्यू क्वेश्चन देखा और ये सारे question Bihar state social science students के लिए और जो कंप्यूटर साइंस के पार्ट ए की तैयारी कर रहे हैं जिसमें 50 क्वेश्चन GK-GS के पूछे जाएंगे, उन सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी लोग इस वीडियो को देख सकें, लाइक करें ताकि हमें मोटिवेशन मिल सके और इसी तरह हम लोग प्रैक्टिस सेट आपके लिए लाएं। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।